Welcome to MotoReviews. आज हम बात करने वाले हैं होंडा की तरफ से आने वाली ऑल न्यू अपकमिंग 2021 Honda CB 125R की लॉन्चिंग डिटेल। Honda CB 125 के अगर हम लुक्स की बात करेंगे तो ये एक नियो कैफे रेसर बाइक है। टोटली ये बाइक इंस्पायर्ड रहेगा अपने बिगर सिबलिंग Honda CB 300R से। इंटरनेशनल मार्केट में इस बाइक को 2018 में ही लॉन्च कर दिया गया था। इस बाइक ने काफ़ी हाइप क्रिएट की इंटरनेशनल मार्केट में एंड एशियन मार्केट में, क्योंकि इस बाइक की जो लुक्स आपको देखने को मिलती है वो आपको किसी और बाइक में नहीं देखने को मिलेंगी। काफ़ी एवरग्रीन लुक्स ये बाइक प्रोड्यूस करता है। इंडिया में इस मोटरसाइकिल की काफ़ी टाइम से लॉन्च की वेट हो रही है। 125 सीसी के मोटरसाइकिल कैटेगरी में आपको बहुत लिमिटेड ऑप्शंस ही देखने को मिलती है। अगर हम इस बाइक के कंपटीशन की बात करेंगे, ये बाइक टफ कंपटीशन दे सकता है KTM Duke 125 को, क्योंकि इसमें आपको काफ़ी कम फीचर्स देखने को मिलते हैं एंड इस बाइक का प्राइस बहुत ही ज़्यादा हाई है as compare to Honda CB 125R के कंपैरिजन में। Honda CB 125 overall इस बाइक की अगर हम लुक्स की बात करेंगे तो दिखने में ये बाइक आपको 200 सीसी बाइक जैसा लगता है। Honda CB 125R में आपको क्या कुछ फीचर्स ऑफर किए जाएंगे, प्राइस कितना देखने को मिलेगा एंड इस बाइक का इंडियन मार्केट में लॉन्च कब होगा, सारी डिटेल एंड कंप्लीट इंफॉर्मेशन के लिए इस रिव्यू को जरूर आप एंड तक देखिए। अगर हम इस बाइक के स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं, Honda CB 125R में आपको क्या कुछ स्पेसिफिकेशन मिलने वाली है। इंजन में इसमें आपको 124.9 सीसी का fuel injected liquid cool BS6 compliant engine मिल जाता है। पावर इसमें आपको 14.7 एचपी की पावर जनरेट करेगा ये बाइक। टॉर्क इसमें आपको 11.6 न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क मिलता है। नंबर ऑफ गियर्स इसमें आपको 6 स्पीड गियर मिल जाएंगे। सीट हाइट इस बाइक की 816 mm की है। अगर आपकी हाइट 5 फुट 5 इंच है, आपको इस बाइक को राइड करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। ओवरऑल वेट इस बाइक का आपको 130 केजी विद फ्यूल देखने को मिलता है। फ्यूल टैंक इसमें आपको 10 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाएगा। डिस्क ब्रेक का साइज फ्रंट में इसमें आपको 296 mm disc with hydraulic dual piston caliper देखने को मिलता है। रेयर डिस्क का साइज इसमें आपको 220 mm disc with hydraulic single piston caliper देखने को मिल जाएगा। सस्पेंशन में फ्रंट में इसमें आपको 41 mm के अपसाइड डाउन फोक सस्पेंशन मिलते हैं। रेयर सस्पेंशन में एडजस्टेबल मोनोशॉक मिल जाएगा। अगर हम इस बाइक के टायर साइज की बात करेंगे, फ्रंट पे इसमें आपको 110/70/17 इंचेस के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं। रेयर टायर में इसमें आपको 150/60/17 इंचेस के ट्यूबलेस टायर मिल जाएंगे। अगर हम इस बाइक के ओवरऑल फीचर्स की बात करेंगे, Honda CB 125R में आपको क्या कुछ फीचर्स ऑफर किए जाते हैं। इस बाइक में आपको फुली LED DRL headlight देखने को मिल जाती है एंड इसमें आपको LCD digital meter console भी मिलता है। इंजन कूलिंग टेक्नोलॉजी इस बाइक में आपको लिक्विड कूल मिलती है एंड इसमें आपको स्प्लिट सीट भी मिल जाती है। इस बाइक में आपको सिंगल चैनल ABS भी मिलता है फ्रंट में एंड इसमें आपको अंडर बेली एग्जॉस्ट भी मिल जाएगा। अगर हम इस बाइक के ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करेंगे, Honda CB 125R में आपको कैसी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है ऑन रोड।
टॉप स्पीड इस बाइक की आपको 125 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से देखने को मिल जाती है। एंड इस बाइक की एवरेज की बात करेंगे, सिटी में ये बाइक आपको 47 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से एवरेज जनरेट कर देगा। हाईवे पे ये बाइक आपको 52 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से एवरेज जनरेट कर देगा। इस बाइक में आपको टोटली कैफ़े रेसर डिज़ाइन देखने को मिलता है एंड इसमें आपको परफेक्ट लुक्स भी देखने को मिल जाएँगे। इस बाइक में आपको पावरफुल इंजन भी मिलता है होंडा की तरफ़ से एंड इसमें आपको सॉलिड सस्पेंशन भी देखने को मिल जाएँगे। इस बाइक में आपको एफिशिएंट ब्रेकिंग सिस्टम भी मिलता है एंड इसमें आपको सॉलिड बिल्ड क्वालिटी भी देखने को मिल जाएगी। इसमें आपको कंफर्टेबल राइडिंग पोजीशन भी मिलता है। एज सच इस बाइक में आपको कोई भी हीटिंग इश्यूज नहीं फेस होंगे क्योंकि इसमें आपको engine cooling technology liquid cool मिल जाती है। इस बाइक में आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस भी देखने को मिल जाएगी। ये बाइक काफ़ी परफेक्ट रहेगा यंग एंड न्यू राइडर्स के लिए एंड इसमें आपको काफ़ी अच्छी एवरेज भी मिल जाएगी। अगर हम इस बाइक के कलर्स की बात करेंगे, फ़र्स्ट कलर इसमें आपको ब्लैक कलर देखने को मिलता है, सेकंड कलर इसमें आपको व्हाइट कलर देखने को मिल जाएगा एंड थर्ड कलर इसमें आपको रेड कलर देखने को मिलता है एंड फोर्थ कलर इसमें आपको मैट ब्लू कलर भी देखने को मिल जाएगा। अगर हम इस बाइक के प्राइस की बात करेंगे, इस बाइक का एक्सपेक्टेड प्राइस आपको one lakh fifteen thousand ex showroom देखने को मिलता है एंड इस बाइक का ऑन रोड प्राइस आपको one lakh thirty five thousand on road देखने को मिल जाएगा। अगर हम इस बाइक के लॉन्च की बात करेंगे, Honda C B one twenty five का लॉन्च आपको मई 2021 तक देखने को मिल जाएगा। तो फिलहाल जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास थी मैंने आपसे डिस्कस की। स्टिल आपके कोई डाउट्स या कभी भी कोई क्वेश्चन आप मुझे इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट मैसेज करें, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आज के रिव्यू को हम इधर ही वाइंड अप करते हैं।